राम राम। अगर आप अपने कपड़ों के बारे में थोड़ी जानकारी याद रखेंगे तो आपके शुक्र ग्रह कभी नहीं बिगड़ेंगे। सबसे पहली बात का ध्यान क्या रखना है, आपने कभी भी कटा हुआ कपड़ा, फटा हुआ कपड़ा या फिर उधड़ा हुआ कपड़ा धारण नहीं करना है। जब हम इन तीन प्रकार में से किसी भी प्रकार का कपड़ा धारण करते हैं, चाहे वह अंडरगारमेंट ही क्यों ना हो आपके, तो आपका शुक्र ग्रह खराब हो जाता है, चाहे वह Kundli में बहुत अच्छा बैठा हो। कपड़े धोते हैं, धोने के बाद हम सभी लोग वह कपड़े धूप में सूखने के लिए डालते हैं। धूप जो है सूर्य से मिलती है, सूर्य और शुक्र शत्रु है, तो ज़्यादा तेज़ धूप में कपड़े सूखने के लिए नहीं डालने। कोशिश ये करनी है कि थोड़ी छायादार जगह में कपड़े डाल सकें तो बढ़िया। अगर कहीं जाने की जल्दी हो या कपड़े जल्दी सुखाने हो तो वह कपड़े आप सुखाने के बाद तुरंत उतार लें। घंटों घंटों धूप में कपड़े सूखते ना रहे, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा नया कपड़ा जब भी खरीद के बाजार से लाएं, उस पर गंगा जल का छिड़काव ज़रूर करें। ऐसा करने से आपके शुक्र ग्रह अच्छे होते हैं। और जब भी आप अपने कपड़े धोते हैं तो कपड़े धोने के बाद जब वह सूख जाएं, उन पर थोड़ा सा गुलाब जल का छींटा ज़रूर दें, या नए कपड़े पहनते हुए उस पर गुलाब जल का छींटा देते हैं, या आप इत्र लगाते हैं जो कि अल्कोहलिक ना हो, इससे भी आपके शुक्र ग्रह बढ़िया होने लग पड़ते हैं। काले और नीले रंग के कपड़े पहनने से जितना हो सके आपको बचना चाहिए। इस विषय पर मैंने बहुत सी वीडियो बनाई हुई है, आप वो सुन सकते हैं। इसके अलावा आपने अपने कपड़े पहनने के लिए किसी को देने से बचना है। अगर तो आपका शुक्र ग्रह अच्छा हुआ, आपने अपने कपड़े पहनने के लिए किसी को दे दे तो खराब हो जाएगा, और अगर खराब हुआ तो अपने कपड़े किसी को देना अच्छा ही माना जाता है, क्योंकि बुरी चीज़ बट के उसका प्रभाव कम हो जाता है। अगर कहीं बृहस्पति खाना नंबर सात में हुआ, अपने कपड़े पहनने के लिए किसी और को दिए तो बुरे परिणाम आते हैं। तो इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रख के, जो कि कपड़े पहनने और धोने से संबंधित है, आप देखेंगे आप अपने शुक्र ग्रह को अच्छा कर लेंगे। तो इस वीडियो में दी गई जानकारी का इस्तेमाल अपने शुक्र ग्रह को अच्छा करने के लिए करें, और आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी का लाभ माता रानी की कृपा से होगा। जय माता दी।